हेलो फ्रेंड्स, मैं फार्मासिस्ट Pranjali Satpute मेरे इस medicine चैनल पर आप सभी का स्वागत करती हूं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों में दी जाने वाली oflomacm suspension के बारे में। तो दोस्तों, यह एक प्रकार की एंटीबायोटिक medicine है जिसमें कि आपको ofloxacin एंड metronidazole यह दो ड्रग एक साथ कॉम्बिनेशन में देखने को मिलते हैं। सो दोस्तों, आगे हम इस वीडियो में इस oflomacm suspension के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी देंगे कि मतलब इस सस्पेंशन को बच्चों में किन किन परेशानियों में, बीमारियों में प्रिस्क्राइब किया जाता है, किस उम्र के बच्चों में इस सस्पेंशन को दिया जाता है, कितनी मात्रा में दिया जाता है, और साथ ही हम ये भी जानेंगे कि इस सस्पेंशन में प्रेजेंट ofloxacin एंड metronidazole ये दोनों ड्रग किस क्लास से बिलोंग करते हैं और उनका क्या काम है। तो इन सभी के बारे में पूरी विस्तार में जानकारी लेंगे। मतलब ओवरऑल हम इस सस्पेंशन के uses, dosage, side effect, precaution इन सभी के बारे में पूरी डिटेल में जानकारी लेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, नीचे का जो रेड वाला सब्सक्राइब बटन दिखाई दे रहा है उसे जरूर प्रेस कीजिएगा। इससे क्या होगा, हमारे इस चैनल पर आगे medicine से रिलेटेड जितने भी वीडियोस अपलोड होंगे वो सबसे पहले आपको देखने को मिलेंगे और वो भी बिल्कुल फ्री में। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं इस oflomacm suspension के कंपोजिशन के बारे में। तो दोस्तों, इस सस्पेंशन में आपको ofloxacin 50 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में देखने को मिलता है एंड metronidazole 100 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में देखने को मिलता है। बात करते हैं इस सस्पेंशन के उपयोग के बारे में कि मतलब इस सस्पेंशन को डॉक्टर द्वारा बच्चों में किन किन परेशानियों में, बीमारियों में प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो दोस्तों, इस सस्पेंशन को मुख्य रूप से बच्चों में होने वाले डायरिया, डिसेंट्री, लूज मोशन इन जैसी प्रॉब्लम्स को ट्रीट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। So diarrhoea, dysentery, loose motion यह एक ऐसी कंडीशन होती है जिसमें बच्चों के आंतों में बैक्टीरियल इन्फेक्शन होने के कारण या फिर किसी तरह का कोई इन्फेक्शन होने के कारण बच्चों में बार बार लैटरिन की समस्या देखने को मिलती है। साथ ही पेट में दर्द रहना, मरोड़ रहना, उसके बाद गैस की प्रॉब्लम, ये सारी समस्याएं बच्चों में देखने को मिलती है। तो ऐसे कंडीशन में इस डायरिया डिसेंट्री को ट्रीट करने के लिए डॉक्टर द्वारा इस oflomacm suspension को प्रिस्क्राइब किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों, यदि किसी बच्चे के दांतों में किसी प्रकार का कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है तो उसे ठीक करने के लिए भी डॉक्टर द्वारा इस सस्पेंशन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। साथ ही पाइल्स और फिशर्स में भी इस दवा को प्रिस्क्राइब किया जाता है। मतलब यदि किसी बच्चे को बवासीर के कारण या फिर किसी अन्य रीजन से एनल रिंग पर स्वेलिंग आई हो या फिर वहाँ पर दर्द हो रहा है, रेडनेस आई हो, तो ऐसे कंडीशन में भी डॉक्टर द्वारा इस सस्पेंशन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। दोस्तों, ऐसे कंडीशन में भी ये दवा काफ़ी अच्छा वर्क करती है, काफ़ी अच्छा रिजल्ट दिखाती है। तो चलिए दोस्तों, अब बात करते हैं इस सस्पेंशन के साइड इफ़ेक्ट के बारे में कि मतलब इसे लेने के कारण बच्चों में कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट देखने को मिल सकते हैं।
वैसे तो दोस्तों इस सिरप को लेने से कोई खास साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलते, लेकिन फिर भी कुछ बच्चों में नोजिया, वोमिटिंग यानी कि उल्टी मतली होना, सिर में दर्द होना, मुंह में मेटेलिक टेस्ट आना, ये कुछ साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं। और जिन बच्चों को ये सस्पेंशन सूट नहीं कर रहा है तो उनमें एलर्जिक रिएक्शन भी देखने को मिल सकते हैं। तो दोस्तों यदि आपको इनमें से या फिर कोई अन्य प्रकार के कोई साइड इफेक्ट बच्चों में देखने को मिल रहे हैं तो आप इस सिरप को बच्चों में देना बंद करें और अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं इस सस्पेंशन के डोसेज के बारे में कि मतलब इसे बच्चों में कितनी मात्रा में दिया जाता है। तो दोस्तों इसका जो डोज है ये पूरी तरह से बच्चे के आयु और वेट पर डिपेंड करता है, जो पीडियाट्रिक डॉक्टर कैलकुलेट करके बताते हैं। लेकिन यदि नॉर्मल डोज की बात की जाए तो नॉर्मली एक महीने से लेकर छः महीने तक के बच्चे में पाँच एम एल सिरप दिन में डिवाइडेड डोसेस में लेने की सलाह दी जाती है। और छः मंथ से लेकर एक साल के बीच के जो बच्चे हैं उनमें पाँच से लेकर 7.5 एम एल तक का डोज दिन में एक बार डिवाइडेड डोसेस में दिया जाता है। दोस्तों ये थी इस सस्पेंशन के डोसेज के बारे में जानकारी। अब बात करते हैं कि oflomacm इस ब्रांड नेम के अलावा ये सस्पेंशन आपको मार्केट में और कौन-कौन से पॉपुलर ब्रांड नेम से देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये दवा आपको मार्केट में अवर्जिल सस्पेंशन, डायोफ सस्पेंशन, ओटोएम सस्पेंशन और साथ ही ओराजिल ओ सस्पेंशन, इन कुछ पॉपुलर ब्रांड नेम से ये सस्पेंशन आपको मार्केट में मिल जाएगा। दोस्तों इनमें से आप कौन सा भी सस्पेंशन ले सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि इन सभी सस्पेंशन में आपको metronidazole एंड ofloxacin यह दो ड्रग ही देखने को मिलते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope you like this video. If so, then don't forget to like, share, comments and of course subscribe our YouTube channel for medicine and health related videos. Thank you. Thank you for watching.